आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इसमें क्वेश्चन है which of the followingstrategies of teaching learning is obstacle है इन डेवलपिंग creativity? कौन सी teaching strategy means teaching and learningstrategy में ऑब्स्टेकल है? ऑब्स्टेकल मीन्स होता है बाधा है इन डेवलपिंग, जिसकी वजह से हम डेवलप नहीं कर पाते creativity. सो इन चार ऑप्शंस में से ऐसी कौन सी teaching learningstrategy है जो कहीं ना कहीं बाधा बनती है हमारे बच्चे के माइंड में या बच्चे को क्रिएटिव बनाने में, ठीक है, उसके अंदर वो creativity को डेवलप करने में। Help students to think to think in flexible ways. क्या हम बच्चों को जब कहते हैं कि वो फ्लेक्सिबल यानी अलग-अलग वेज में सोचे, तो क्या वो एक बात है creativity के लिए? या फिर अनकरेज करना, एनकरेज करना स्टूडेंट्स को टू टेक रिस्क कि आप बेटा रिस्क नहीं ले सकते, ये एक बाधा है। या ओवर कंट्रोल करना स्टूडेंट्स को ड्यूरिंग teaching learning, कि उन पे ओवर कंट्रोल करना मीन्स उनको कंट्रोल में रखना, हर चीज के लिए डांटना, कहना कि ऐसे ही करो। या guide students to be persistent and delay gratification, या गाइड करना उन्हें कि वो परसिस्टेंट रहे यानी रेगुलर कोई काम करे एंड डिले इन ग्रेटिफिकेशन। तो इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जो बच्चे की creativity में बाधा डालती है? तो वो है ओवर कंट्रोल करना। जब हम बच्चों को कंट्रोल करेंगे, फोर्सफुली कुछ करवाएंगे, तो वो हमेशा एक बाधा होती है creativity के लिए। creativity का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये समझने की जरूरत है। creativity मीन्स होता है जब हम कुछ आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं, ठीक है। और आउट ऑफ द बॉक्स हम कब सोच पाएंगे? जब हम फ्रीली सोच पाएंगे, जब हम पे कुछ फोर्सफुली हमसे कुछ करवाया नहीं जाएगा, हमारी मर्जी के बगैर कुछ करवाया नहीं जाएगा, जब हमें ओपन छोड़ दिया जाएगा कि हम अपनी मर्जी से सोचें, सीखें, करें, ठीक है। सो वही creativity हो सकती है। लेकिन जहां पर हमें कंट्रोल किया, ओवर कंट्रोल किया, तो वहां तो creativity हो ही नहीं सकती, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।